मैं महाराष्ट्र से है।
हाँ।
और ये गर्दन में द- दर्द है और कमर में और गठिया है मुझे।
अच्छा, गर्दन में कमर में दर्द है। और उम्र कितनी है?
हाँ, गर्दन में कमर में। उम्र पैंतालीस है बाबा जी।
अच्छा, चलो 40 के बाद है ना थोड़ा बॉडी में डिजनरेशन होता है, हार्मोनल चेंज भी होता है लेडीज़ को। और अ, अभी पी, पीरियड चालू है कि बंद हो गए?
अच्छा। पीरियड चालू है, पण तकलीफ होती फिर पीरियड आने, आने के बाद।
आ, तो आज आपको हमने बताया ना कि ये जो पत्रांगासव है अथवा जो है नारी सुधा है, उसका आप प्रयोग कर लें।
हाँ। नाड़ी सुधा।
हाँ, तो उससे जो है ये आपकी पीरियड की समस्या भी अच्छी हो जाएगी। वैसे लेडीज़ को इस उम्र में थोड़ा हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, तो थोड़ा प्राणायाम करते रहिए।
अच्छा बाबा जी।
और स्त्री रसायन एक एक गोली और चंद्र प्रभावटी एक एक गोली, ये दोनों का इस्तेमाल कीजिए। और शतावर चूर्ण दो दो ग्राम ले लीजिए, ये आपके टॉनिक का भी काम करेगा, तो आपकी हड्डियाँ, आपकी गर्दन के पीछे, कमर के पीछे, ये सब अच्छा हो जाएगा। तो मैं सभी बहनों से कहना चाहूँगा, जिनकी भी उम्र 40 के ऊपर हो चुकी है, उनको तो अवश्य माने नेसेसरी, कंपलसरी उनको शतावर और चंद्र प्रभावटी और स्त्री रसायन ये एक एक गोली लेते रहना चाहिए। थोड़ा नारी सुधा का भी प्रयोग कर लेना चाहिए, उससे उनकी जनरल हेल्थ अच्छी रहती है। और आपको ये जो गर्दन में दर्द, घुटनों में दर्द, कमर में दर्द की ये जो शिकायतें रहती हैं, कैल्शियम की, आयरन की कमी हो जाती है, पोषक तत्वों की, तो आपको अच्छा रहेगा। मैं सबकी जानकारी के लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताना चाहता हूँ। मैंने यूरिन इन्फेक्शन से लेकर के और ये बार बार पेशाब आदि, आदि आने वाली समस्याओं के ऊपर बहुत कार्य किया है और हजारों हजारों लोगों को ठीक किया है, जिनको मैं व्यक्ति से गत रूप से जानता हूँ। बाकी करोड़ों लोग तो लाभान्वित होते ही है, करोड़ों लोगों के मैंने कैंप भी लिए हैं, क्योंकि करोड़ों लोगों को व्यक्तिगत रूप से मैं बात नहीं कर सकता, हजारों से बात हुई है मेरी। तो जिनको भी यूरिन इन्फेक्शन होता है बार बार, वो ये चंद्रप्रभा और गोक्षरादि गुग्गुल के अलावा दो तीन चीजें और करें छोटी छोटी। एक, गोखरू और गिलोय। गोखरू किसी भी प्रकार की यूरिन में जलन है, इन्फेक्शन है, यूरिन लीकेज होता है, पथरी की बीमारी है, माने किडनी से रिलेटेड पेशाब से एक्सक्रीटरी सिस्टम बोलते हैं इसको अंग्रेजी में, मूत्र संस्थान, एक्सक्रीटरी सिस्टम, मूत्र संस्थान से रिलेटेड, यूरिन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो गोखरू रामबाण है। गिलोय किसी भी प्रकार के इंफेक्शन को या किसी भी प्रकार की जो कमजोरी होती है उसको दूर करके इम्यूनिटी को बढ़ा देता है। तो गिलोय का इस्तेमाल हम लोग अर्थराइटिस को भी दूर करने के लिए करते हैं। गिलोय जो है स्वाइन फ्लू, डेंगू, चिकनगुनिया को मिटाने के लिए, हटाने के लिए और प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए भी करते हैं, इम्यूनिटी बढ़ाता है।